नेपाल की सीमा विवाद खड़ा किए जाने के बाद आज पहली बार भारत और नेपाल के बीच हाई लेवल मीटिंग होगी। ये मीटिंग नेपाल में भारत के राजदूत विनय मोहन क्वात्रा और नेपाल के विदेश सचिव शंकर दास बैरागी के बीच होगी। ये मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुबह 10 बजे होगी। आज होने वाली बातचीत में उन प्रोजेक्ट्स की डेवलपमेंट पर बात होगी जो भारत इस वक्त नेपाल के अंदर कर रहा है। ये माना जा रहा है कि इस इस बातचीत में दोनों देशों के बीच डिप्लोमेटिक बातचीत के रास्ते खुल सकते हैं। नेपाल ने पिछले दिनों सीमा विवाद खड़ा करने के साथ साथ नया नक्शा जारी किया था, जिस पर भारत ने कड़ी आपत्ति जाहिर की थी। इसके अलावा नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली ने अपने विवादित बयानों से रिश्तों में तल्खी पैदा करने की भी कोशिश की थी। हालांकि 15 अगस्त को केपी शर्मा ओली ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फोन किया था। इस दौरान बातचीत हुई और ओली ने पीएम नरेंद्र मोदी को स्वतंत्रता दिवस की बधाई दी थी। साथ ही सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य बनने पर भी शुभकामनाएं दी थी। करीब 10 मिनट चली इस बातचीत के बाद ही दोनों देशों ने नेपाल में राजनयिक बातचीत की घोषणा की।